अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी के इस नए वीडियो में। तो जैसे आप सभी को पता है कि जम्मू कश्मीर में सारे डिग्री कॉलेजेस में कॉमन काउंसलिंग जो है इस बार होने वाली है। इस बीच यहाँ पे आपके रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। मैंने रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस पे डिटेल्ड वीडियो 12 मिनट का डाला है, जिसमें मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसीजर समझा दिया है कि किस तरह से आपको अपना फॉर्म फिलअप करना, कहाँ पे क्या डिटेल्स फिलअप करनी है। तो जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक फॉर्म अपना सबमिट नहीं किया तो वो उस वीडियो को देख के अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो जब स्टूडेंट्स यहाँ पे फॉर्म सबमिट कर रहे हैं तो उनको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ आ रहे हैं स्टूडेंट्स को। तो उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट इशू है वो स्टूडेंट्स को कुछ कोर्सेज़ वहाँ पे दिख नहीं रहे हैं। कोई मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर कोई कश्मीर यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर रहा है, उसमें फिर उसको कुछ ही प्रोग्राम्स दिख रहे हैं, किसी को आर्ट्स के प्रोग्राम्स दिख रहे हैं, मेडिकल के नहीं दिख रहे हैं, किसी को मेडिकल के दिख रहे हैं, आर्ट्स के नहीं दिख रहे हैं। उसी तरह से जम्मू यूनिवर्सिटी के खासकर जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने जम्मू यूनिवर्सिटी को प्रेफरेंस दी थी, उनमें से मैक्सिमम स्टूडेंट्स को वहाँ पे कोर्सेज आ ही नहीं रहे हैं, ठीक, जो उनको करना है वो वहाँ पे उनको आ ही नहीं रहा है। और बाकी यूनिवर्सिटीज़ में भी ऐसा ही इशू आ रहा है स्टूडेंट्स को, जो कोर्स उनको करना है वो उनको वहाँ पे आ ही नहीं रहा है। इसी के बारे में मैं इस वीडियो में बात करूँगा कि वो आपको क्यों नहीं आ रहा है और आपको क्या करना पड़ेगा। तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और उसके साथ साथ आप हमें इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे आपके इशूज़ जो आपको रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस में आ रहे हैं उनके बारे में। तो देखिए, जिस टाइम आप अपना फॉर्म सेलेक्ट कर, अपना फॉर्म से फिल करते हो, सीयूईटी की डिटेल्स या नॉन सीयूईटी की डिटेल्स जो भी होंगी वो आप फिल करते हो। खासकर मैं सीयूईटी वाले स्टूडेंट्स की बात करूँगा। तो जब आप सीयूईटी की डिटेल्स डालते हो, अपने ट्वेल्थ की डिटेल्स डालते हो, उसके बाद आपका डेटा जो होता है वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे पैच होता है। उसके बाद आपको देखा वहाँ पे वही कोर्सेज आते हैं जिन कोर्सेज़ के लिए आप एलिजिबल होते हैं। आपके सीयूईटी के स्कोर के, अगर आपने सीयूईटी वाला फॉर्म फिलअप किया है तो आपको सीयूईटी के स्कोर के हिसाब से आपको वही कोर्सेज़ वहाँ पर आते हैं जिन कोर्सेज़ के लिए आप एलिजिबल हो। एलिजिबल कैसे होता है, देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कश्मीर यूनिवर्सिटी की बात करूं, कश्मीर यूनिवर्सिटी के किसी भी एफिलिएटेड कॉलेज में अगर आपको बी ऑनर्स इन ज़ूलॉजी कर, sorry B S C honours in zoology करना है, तो उसके लिए जो कश्मीर यूनिवर्सिटी आपका सीयूईटी का पेपर मांगती है वो आपको मांगता है बायोलॉजी, ठीक, बायोलॉजी या बायोकेमिस्ट्री आपका, वैसे बायोलॉजी आपका होना चाहिए या बायोटेक्नोलॉजी, तो यूजुअली बायोलॉजी आपको मांगता है। अगर आपको बायोलॉजी अपने सीयूईटी के पेपर में दिया है तो आपको ईजिली ज़ूलॉजी में भी एडमिशन मिलेगा, बॉटनी में भी आपको एडमिशन मिलेगा, बायोकेमिस्ट्री में भी आपको एडमिशन मिलेगा। लेकिन सेम अगर वही B B S C honours in zoology आप जम्मू यूनिवर्सिटी के अंडर कर, करना चाहो तो जम्मू यूनिवर्सिटी के under B S C honours in zoology के लिए आपको मांगते हैं इसका बायोलॉजी का भी टेस्ट, इंग्लिश का भी टेस्ट और जनरल टेस्ट भी आपको मांगते हैं। तीन तीन टेस्ट वो आपको मांगते हैं। अब स्टूडेंट्स ने क्या किया होता है, किसी ने जनरल टेस्ट और बायोलॉजी का टेस्ट दिया होता है तो इंग्लिश का टेस्ट उसने नहीं दिया होता है, किसी ने इंग्लिश का टेस्ट और बायोलॉजी का टेस्ट दिया होता है, जनरल टेस्ट उसने नहीं दिया होता है। तो उन्हीं कैंडिडेट्स को जो है वो फिर वहाँ पे वो कोर्स आ ही नहीं रहा है। दैट मीन्स कि आप उस कोर्स के लिए एलिजिबल ही नहीं हो। जो कोर्स आपको जम्मू यूनिवर्सिटी मांग रही है आप उस कोर्स के लिए एलिजिबल ही नहीं हो, आपने वो टेस्ट पेपर्स दिए ही नहीं है जो जम्मू यूनिवर्सिटी मांगती है। तो उसी की वजह से आपको वहाँ पे जो है वो पेपर्स आपको मतलब वो सब्जेक्ट आपको मेजर सब्जेक्ट वहाँ पे नहीं आ रहा है। तो मैंने काफ़ी स्टूडेंट्स का कल देखा जिनको ऐसा इशू आ रहा था, जब मैंने देखा उन्होंने वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में ही वो फॉल नहीं करते, ऐसा नहीं कि एक टेस्ट वो मांगेंगे, जम्मू यूनिवर्सिटी वाले जनरल टेस्ट इंग्लिश कंपलसरी रखा है और उसके साथ साथ वो आपको डोमेन टेस्ट भी मांगते हैं हर सब्जेक्ट के लिए। लेकिन कश्मीर यूनिवर्सिटी की अगर मैं बात करूँ, कश्मीर यूनिवर्सिटी वाले जो है वो एक ही टेस्ट मांगते हैं आपका डोमेन का, तो बस उसी में वो आपका काम निपटा देते हैं। तो जो आपको वहाँ पे पेपर मतलब जो आपको वहाँ पे सब्जेक्ट दिख नहीं रहा तो उसके पीछे का रीज़न ये है कि आपने जो मतलब सी का पेपर दिया है तो उसमें आपने सारी टेस्ट्स नहीं दी हैं जो आपको यूनिवर्सिटी मांगती है, उसकी वजह से आपको वहाँ पे जो है वो टेस्ट पे मतलब वो कोर्स आपको वहाँ पे दिख नहीं रहा है, ठीक। अब इसको ठीक तो हो नहीं सकता, अब आप आपकी मर्ज़ी, आप कोई और कोर्स यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं या कोई और यूनिवर्सिटी आप सिलेक्ट कर सकते हैं या नॉन सी के बेस पे आप जा सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से देख लो। तो फिलहाल के लिए जो आपको इशू आ रहा था वो मैंने आपको डिस्कस करने की कोशिश की। तो कोई डाउट कोई कन्फ्यूजन अगर आपका है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।